अस्सलामुअलैकुम, मैं ज़ुलेखा अरफात ZulekhasKitchen से। तो चलिए आज हम बनाते हैं malai chicken kofta. अब आप कहेंगे ये ऑरेंज ग्रेवी है तो malai chicken kofta कैसे हुआ? ऐसे हुआ कि दो टाइप के malai chicken kofta बनते हैं, एक होती है ऑरेंज ग्रेवी और एक होती है वाइट ग्रेवी। वैसे वाइट ग्रेवी का लिंक मैं आपके लिए डिस्क्रिप्शन के अंदर दे देती हूँ, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा। अच्छा, मैं आपको एक तोड़कर भी दिखा देती हूँ कितने सुपर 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 सॉफ्ट बने हैं माशाल्लाह। ये देखिए माशाल्लाह, और इतने डिलीशियस है और इतने टेस्टी है कि मैं आपको क्या बताऊं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कोफ्ते यानी कि malai chicken kofte बनाते हैं। चलिए, कोफ्ते बनाने के लिए सबसे पहले एक फ्राई पैन के अंदर थोड़ा सा ही तेल डाल दीजिए, आधा छोटा चाय का चम्मच साबुत जीरा और दो तीन हरी इलायची डालकर इसे थोड़ा तड़तड़ा जाने दीजिए। जब तड़तड़ा जाए तो यहाँ पर मैंने दो मीडियम साइज़ की प्याज ना रफली चॉप करके रखी है, वो मैं डाल देती हूँ और उससे फास्ट आंच पर बार बार चलाते हुए जब तक सॉफ्ट नहीं हो जाती और हल्का सा कलर जब चेंज होना शुरू होए वहाँ तक उसे फ्राई कर लीजिए। बार बार चलाते रहिएगा फास्ट आंच पर। जब हो जाए, अब देख सकते हैं हल्का कलर चेंज होने लगी है, तो यहाँ मैं तीन मीडियम साइज़ के टमाटरों को मोटा मोटा काट के डाल देती हूँ, तीन हरी मिर्चियाँ डाल देती हूँ, आप आपके स्वाद अनुसार डालिएगा। और यहाँ बारह मैं कली लहसुन की डाल रही हूँ और दो इंच अदरक का टुकड़ा डाल दीजिए। पहले तो मिक्स कर लीजिए। इसके साथ साथ मैंने डाला है चालीस ग्राम टुकड़ा काजू है ये। अगर आपके साबुत काजू तो आप बीस काजू लीजिएगा और इसे मीडियम आंच करके आधा एक मिनट तक फ्राई कर लीजिए। जब आधा एक मिनट हो जाए, अब डाल दीजिए एक छोटा चाय का चम्मच नमक, एक टेबलस्पून भरकर धनिया पाउडर, एक टेबलस्पून भरकर कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। आपका स्पाइसी हो तो आप कम डालिएगा। मैं एक बार इसे चला लेती हूँ और इसके अंदर ना अब आप डाल दीजिए थोड़ा सा मैं तेल डाल रही हूँ क्योंकि मुझे हल्की सी, मेरी है ना फ्राई पैन स्टील की है तो थोड़ा चिटकने लग जाती है। आपकी नॉन स्टिक हो तो आपको ये तेल डालने की ज़रूरत नहीं। अच्छा, मैं यहाँ है ना एक शॉट मिस हो गया है, उसके बाद में मैंने डाला है तकरीबन वन फोर्थ छोटे चाय का चम्मच हल्दी, लेकिन वो शॉट आ नहीं पाया, माफ़ी चाहती हूँ। और इसे मैंने मिक्स कर लिया हल्दी डालकर भी। और अब इसमें डाल दीजिए तकरीबन एक कप जितना पानी डाल दीजिए। एक बार चला लीजिएगा, चूल्हा मीडियम और या फास्ट आंच कर दीजिए और इसमें उबाल आ जाने दीजिए। जब उबाल आ जाता है तो स्लो आंच करके इसे ढक कर तकरीबन बारह तेरह मिनट तक दम पर पकने दीजिए। जब बारह तेरह मिनट हो जाए, चूल्हे को कर दीजिए बंद। आप देख सकते हैं टमाटर कितने अच्छे से गल चुके हैं और ये जो जो भी चीज़ें हैं वो अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी हैं, पक चुकी हैं। तो अब मैं इसे निकाल कर एक बाउल में साइड पर रख देती हूँ और इसे ठंडा हो जाने दीजिए क्योंकि इसी से ही हमें आगे creamy gravy मिलने वाली है ना। तो अब मैं इसे साइड पर रख देती हूँ और चिकन है उसका कर लेती हूँ, कोफ्ते बना लेते हैं।
तो ये है तकरीबन आधा किलो चिकन बोनलेस है, चर्बी निकाली हुई दो तीन पानी से धो के नतानने के लिए मैंने छन्नी के ऊपर साइड पर रख दिया था। आप चाहें तो कीमा भी ले सकते हैं। मैं थाई पोर्शन लेती हूँ हमेशा चिकन का, आप ब्रेस्ट पोर्शन ले सकते हैं। ये चिकन को ब्लेंडर में डाल दीजिए, इसमें डाल दीजिए थोड़ी सी कोथमीर धोई हुई, मैं दो हरी मिर्ची डाल रही हूँ, आप अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हैं। ये बारीक कटी हुई एक मीडियम साइज़ की प्याज है, मैं उसे हल्का सा निचोड़ कर फिर डाल रही हूँ, आप भी निचोड़ कर ही डालिएगा। इसके साथ साथ डाल दीजिए थोड़ा सा पुदीना, ये सूखा हुआ है तो मैं सूखा हुआ डाल रही हूँ, आप पुदीने के पत्ते डाल दीजिए। अब इसमें डाल दीजिए थ्री फोर्थ छोटा चाय का चम्मच नमक या नमक स्वाद अनुसार। इसमें बाकी के मसाले डाल दीजिए, आधा छोटा चाय का चम्मच भुना पिसा ज़ीरा पाउडर, आधा छोटा चाय का चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, मेरा नॉन स्पाइसी आपका स्पाइसी है तो कम डालिएगा, आधा छोटा चाय का चम्मच गरम मसाला पाउडर, आधा छोटा चाय का चम्मच काली मिर्चों का पाउडर और वन फोर छोटे चाय का चम्मच चाट मसाला डाल दीजिए, एक टेबल स्पून मलाई डाल दीजिए और इसके साथ साथ मैं यहाँ एक टेबल स्पून ना तेल डाल रही हूँ, आप घी या मस्का भी डाल सकते हैं। यहाँ पर एक टेबल स्पून जितना ये डाल दीजिए अदरक लहसुन का पेस्ट और दो ब्रेड को इस तरीके से हाथों की मदद से तोड़कर डाल दीजिए। अब इसका ढक्कन लगा दीजिए और बहुत अच्छे से इसे ब्लेंड कर लीजिए। जब अच्छे से ब्लेंड हो जाए तो इसे एक बड़े से पातर यानी के बाउल के अंदर निकाल लीजिए और अगर मैनेजेबल ना हो तो आधे घंटे के लिए फ्रिज में रख दीजिएगा। बट मेरे लिए तो मैनेजेबल है तो मैं कोफ्ते बनाना अभी से ही शुरू कर देती हूँ। सबसे पहले तेल से हाथों को ग्रीस कीजिए, मिक्सचर लीजिए, मीडियम मिक्सचर लीजिएगा और इस तरीके से बॉल बनाते जाएँ और इसे साइड पर रखते जाएँ। इसी तरीके से सारे कोफ्ते बना लें। मैंने मीडियम पोर्शन लिया है तो मीडियम बॉल्स बनेंगे तो तकरीबन 16 बने हैं। आप बड़े बनाएंगे तो कम बनेंगे, आप इससे छोटे बनाएंगे तो ज़्यादा बनेंगे। लेकिन आप देख सकते हैं मेरे तकरीबन मीडियम साइज़ है और 16 बने। मैं इसे अभी आधे घंटे के लिए फ्रिज में रख देती हूँ, तब तक दूसरी प्रिपरेशन कर लेती हूँ। अब ये जो साइड पर हमने ठंडा करने रखा था हमारी वो जो प्याज टमाटर वगैरह को, उसे मैं डाल देती हूँ एक मिक्सर जार के अंदर और इसे है ना ढक कर बहुत अच्छे से पहले थोड़ा ब्लेंड कर लीजिए। जब अच्छा ब्लेंड हो जाए तो आधा कप पानी डाल दीजिए और फिर से बहुत अच्छे से ब्लेंड कर लीजिए। आप चाहें तो पहले भी पानी डालकर ब्लेंड डायरेक्टली वैसा कर सकते हैं। चलिए ये देखिए ब्लेंड हो चुका है। तो अब एक अच्छी creamy gravy के लिए ना बेहतर यही होगा आपके उसे छान लीजिए ऐसे। जब अच्छा छान जाए तो मैंने क्या किया, आधा कप पानी है ना वो जो मिक्सर जार के अंदर था उसमें चलाकर इसमें डाल दिया। तो ये देख सकते हैं आपको हमें creamy gravy मिल गई ना। चलिए तकरीबन मैंने आधा घंटा भी नहीं रखा था फ्रिज में, तकरीबन समझिए ना 15-20 मिनट हुई थी ये प्रोसीजर करते हुए छानने का। तो अब यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई के अंदर तेल डाल लिया, तेल अच्छा गर्म हो गया तो ये जो हमारे कोफ्ते हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर डाल दीजिए। एक पहले डालकर देख लीजिए, मैंने दो डालकर देखे हैं, पहले डालकर देख लीजिए कि ये फूट तो रहे हैं कि नहीं। इंशाल्लाह फूटेंगे तो नहीं। और अगर फूटने लगे आपके तो क्या कीजिए, सारे मिक्सचर को लीजिए और उसमें एक टेबलस्पून ये जो आता है ना बेसन, वो डाल दीजिए और मिक्स करके फिर से गोले बना लीजिए हमारे कोफ्ते के। बट आप देख सकते हैं मेरे फूटे नहीं हैं माशाल्लाह, तो मैं इन्हें चारों ओर से अच्छे से लाइट गोल्डन ब्राउन कर लेती हूँ फास्ट आंच पर। जब चारों ओर से लाइट गोल्डन ब्राउन हो जाए, जैसे आप देख सकते हैं फूटे नहीं है, तो मैं इन्हें निकाल कर नितार कर साइड पर रख देती हूँ प्लेट के अंदर। इसी तरीके से बैचेस के अंदर सारे फ्राई कर लेती हूँ। तो आप देख सकते हैं कितने परफेक्ट और बढ़िया बन चुके हैं। अच्छा, ये अंदर से गलेंगे नहीं, डेफिनेटली इतनी सी देर में तो गलेंगे नहीं, क्योंकि हम सिर्फ अभी फ़िलहाल कवरिंग दे रहे हैं कि अच्छी क्रिस्पी कवरिंग, थोड़ी हल्की क्रिस्पी आ जाए तो अंदर से पकाएंगे हम इसे बाद में। चलिए माशाल्लाह सारे बन चुके हैं, इसे साइड पर रख दीजिए। अब वही जो कढ़ाई थी ना, उसका मैंने तेल सारा निकाल लिया है और अब मैं थोड़ा तेल डाल रही हूँ। तेल मैं मेरे हिसाब से डाल रही हूँ क्योंकि जो काजू वाली ग्रेवी होती है उसमें हल्का तेल ज़्यादा चाहिए ही होता है। मुझे हल्का तेल ऊपर चाहिए, लेकिन आपने कम डालना है तो आप आपके ऊपर है, आप डालिए कम। दो टेबलस्पून मक्खन भी डाल दीजिए, चूल्हा फास्ट आंच पर चालू कर दीजिए। हल्का सा मक्खन पिघलने लगे तो यहाँ पर एक टेबलस्पून जितना कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल दीजिए। चूल्हे को कर दीजिए स्लो आंच और इसे तकरीबन आठ दस सेकेंड तक फ्राई कीजिए। ज़्यादा नहीं फ्राई करना है हाँ, लाल मिर्ची के पाउडर को, और स्लो आंच ही रखिएगा, नहीं तो वो जल सकता है हमारा लाल मिर्ची का पाउडर। जब आठ दस सेकेंड हो जाए तो ये हमारा जो मिक्सचर हमने क्रीमी बनाकर रखा है ये सारा डाल दीजिए इसके अंदर। चूल्हा मैं मीडियम आंच कर देती हूँ और इसे सबसे पहले बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अच्छा मिक्स हो जाए तो यहाँ पर ना मैं एक चीज़ डालना भूल गई थी। जब आप तेल डालें ना तो पहले एक दो गरम मसाले डाल दें, जैसे ये दो तेज पत्ता, एक डंडी दालचीनी की और दो हरी इलायची। उसके बाद आप ये डालिएगा लाल मिर्ची का पाउडर, लेकिन ज़्यादा गरम मत कीजिएगा तेल, हल्का गरम हो तभी ये गरम मसाले डालिएगा। मैं भूल गई थी उस समय डालने के लिए। चलिए मैं इसे ढक कर स्लो आंच पर तकरीबन दो तीन मिनट तक पकने रहने देती हूँ, सो that इसमें थोड़ा उबाल आ जाए। ये देखिए अच्छा खासा उबाल आ चुका है स्लो आंच पर, तो चूल्हा मैं कर देती हूँ फास्ट आंच। एक बार चला लीजिए और एक कप पानी डाल दीजिए। अब मैं डेढ़ कप डाल रही हूँ, मुझे थोड़ी सी ग्रेवी ज़्यादा लगती है हमारे घर में तो, और हम बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं खाते हैं, तो अब ये टोटली आपके ऊपर है, आप एक कप डालें, आधा कप डालें, पौन कप डालें। मैं यहाँ डेढ़ कप डाल रही हूँ और इसमें उबाला जाने दीजिए। अब यहाँ पर मैं एक छोटा चाय का चम्मच शक्कर डाल रही हूँ, वो इसके लिए क्योंकि टैंगीनेस जो है टमाटर की थोड़ी सी कम हो जाए ना। और नमक डाल दीजिए, एडजस्ट कर लीजिए नमक आपको जितना डालना है। इसमें उबाल आ जाने दीजिए, मिक्स कर लीजिए। जब अच्छा खासा उबाल आ जाता है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर सारे कोफ्ते डाल दीजिए प्लेट के अंदर। जो भी तेल वगैरह हो वो भी पोंछ के डाल दीजिएगा। चूल्हा स्लो कर दीजिए, एक बार चला लीजिएगा और ढककर तकरीबन बारह तेरह मिनट तक दम पर पकने दीजिए, सो that हमारी chicken kofte अंदर से भी गल जाएंगे। चलिए तकरीबन बारह तेरह मिनट हो चुके हैं। आप देख सकते हैं तेल ऊपर आया है क्योंकि मैंने बहुत ज़्यादा तेल डाला है। अगर आपने कम डालेंगे तो ये ऊपर ये जो तरी आई थी वो बिल्कुल भी नहीं आएगी, तेल नहीं आएगा, वो टोटली आपके ऊपर है। मैं यहाँ पर तीन टेबलस्पून फ्रेश क्रीम डाल रही हूँ।
आधा छोटा चाय का चम्मच कसूरी मेथी को हाथों की मदद से ऐसा क्रश करके डाल दीजिए। वन फोर्थ छोटा चाय का चम्मच डाल दीजिए गरम मसाले का पाउडर और वन फोर्थ छोटा चाय का चम्मच भुना पिसा जीरा पाउडर डाल दीजिए और इसे बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए और फिर से स्लो आंच पर ढक कर तीन चार मिनट तक पकने दीजिए दम पर। बस ज़्यादा मिनट, ज़्यादा टाइम मत पकने दीजिएगा। मैंने क्या किया था, बंद कर दिया था, कुछ देर के बाद मैंने फिर से अभी इसे गरम पे रखा है, सर्व करने का टाइम आया है तो आप देख सकते हैं अच्छी खासी तरी ऊपर आ चुकी है, तेल आ चुका है। अब ये देख सकते हैं आप कोफ्ते कितने बढ़िया बने हैं माशाल्लाह। अब इसे मैं एक बाउल में निकाल लेती हूँ और इसे गर्मा गर्म आप चाहें तो रोटी पराठा फुल्का बटर नान किसी के भी साथ सर्व कर सकते हैं। वैसे इनमें से कुछ की रेसिपी लिंक्स आपके लिए डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा। अब इसको गार्निश करने के लिए थोड़ा सा यहाँ मलाई इसके ऊपर डाल दीजिएगा, थोड़ा और ब्यूटीफुल लगे, खूबसूरत लगेगा तो और लजीज लगेगा, देखकर भी मज़ा आएगा और खाकर भी मज़ा आएगा आपको। और थोड़ी सी कोथमीर डाल दीजिए और गर्मा गर्म इसे सर्व कीजिए। वैसे वाइट वाले जो मलाई chicken kofte ki recipe लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है। तो बन गया ये हमारा बढ़िया सा मज़ेदार सा लज्जतदार malai chicken kofta. अच्छा, हरी मिर्च और लाल मिर्च का इस्तेमाल अपने स्वाद अनुसार कीजिए इस रेसिपी के अंदर।
तो है ना मज़ेदार रेसिपी आज की। अगर आप ये वाली रेसिपी बनाएं तो मेरे साथ इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा अपने कमेंट्स। मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिए और उससे ज़्यादा अच्छी लगे तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो के लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार रेसिपी के साथ। अंटिल then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।